सत्यन भाई नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार साहिल भाई, बहुत-बहुत शुक्रिया और आप कैसे हो?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
बस अ, बढ़िया हूँ और आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है और अ अ, ये जो आपने बताया कि आज के दिन उनका अ, उनकी निर्मम हत्या हुई थी अ, उस उसे मैं थोड़ा-सा करेक्ट करता हूँ। वो 27th दिसंबर को हुई थी अ, म मतलब कल के दिन हुई थी, लेकिन कोई नहीं अ, तो आ
हाँ, तो, तो आप वो सारे रेफरेंसेस, क्योंकि मुझे जो, अ, मैसेजेस आए थे उसमें आज का डेट लिखा हुआ था, तो जितने रेफरेंसेस है वो आप बताइएगा ताकि लोगों को भी जो है ना वो उनके नॉलेज में भी इजाफा हो जाए और एग्जैक्ट डेट उनको भी पता चले,
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
है ना?
अ, लेकिन हाँ, हाँ।
तो उससे, उससे पहले सत्यन भाई सिर्फ एक मिनट का मौका देना।
हाँ, हाँ।
आ, हमारे साथ आज हमारे और एक अजीज साथी करना भाई भी जुड़े हैं। करना भाई ने मुझे मैसेज किया, बोले आज के टॉपिक पे मैं भी आपके साथ रहना चाहता हूं। मैंने कहा वेलकम जी, आप आए, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। तो हमारे साथ करना भाई भी जुड़ चुके हैं। करना भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है, नमस्कार, प्रणाम आपको भी।
जी साहिल भाई नमस्कार, सत्यन भाई नमस्कार। और जी अ, वीर बाल दिवस पर सभी अ, गुरु गोविंद सिंह जी के चारों बेटों को बहुत बहुत नमन करते हुए आज की स्ट्रीम को हम शुरुआत करते हैं।
नमस्कार कर्ण भाई।
Thank you so much करना भाई। उससे पहले आ, आज का जो एक्चुअल सब्जेक्ट है वो स्टार्ट करने से पहले जे आर भाई कह रहे हैं आज मेरा बर्थडे है। जे आर भाई जैसे ही ये टॉपिक खत्म हो जाएगा फिर हम अपने अंदाज में आपका बर्थडे जो है वो जरूर सेलिब्रेट करेंगे। नरिंदर सिंह मथारू साहब मेंबर बने हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। ब्लैक पिंक भाई थैंक यू सो मच. और गायतोंडे भाई कह रहे कैसा कैसे है लौंडे, बिल्कुल ठीक है गायतोंडे साहब, बड़े दिनों बाद दिखे आप, वेलकम. अमित शर्मा कह रहे बिंदास आ रही आवाज, thank you so much confirm करने के लिए अमित भाई। और रीबर्थ कह रहे हैं जल्दी अटेंडेंस मार्क करता हूं, बिल्कुल सर एकदम शुरू में ही आपने अटेंडेंस लगवा दिया। और एक सुपर चैट जो है वो हमारे स्ट्रीम यार्ड फट जाएगा यार ने भेजा है, मैंने अमित साहब को वो स्क्रीनशॉट भेज दिया है, तो अमित साहब वो भी एक बार दिखा देना ताकि इसके बाद हम सीधा स्टार्ट करें आज का टॉपिक, क्योंकि बहुत ही संजीदा मामला है। शौकीन काफिर भाई ने आते ही एक बड़ी सी लाल मिर्ची दी है, कह रहे हैं I used to think that Aurangzeb was a bad ruler but in fact he was a true Muslim following Quran. He simply followed Quran as written, did all what it tells to do against Kafirs. Since centuries and till date, this satanic ideology has created problems for humanity. बिल्कुल आपने आ, सही फरमाया है शौकीन काफिर भाई, और आ, इसी वजह से तो हम आए हैं ताकि लोगों के इल्म में इजाफा करें, उनके अक्लों को सोचने वाला बना दे, उनको भी पता चले कि भाई क्या-क्या हुआ है पास्ट में, हिस्ट्री में, तो वो किसी चीज का इनकार नहीं करे, क्योंकि जो भी चीज बताई जाएगी वो सारी चीजें हवालों के साथ बताई जाएगी। यार स्ट्रीम यार्ड फट गया है, कह रहे हैं नींबू मिर्ची, may this stream be an eye opener for Khalistani Sikh brothers, they are भटके हुए in true sense, watch, think and wake up, Bharat is our one true home, यही पारी करनी है एक ओमकार। Thank you so much, StreamYard फट जाएगा भाई। uh, तो सत्यन भाई, uh, the mic goes to you. हम चाहते हैं कि हमेशा की तरह आप, uh, स्क्रीन पर हवाले रख कर सारी चीजें बताएं, प्लीज गो।
जी।
और जहां जहां करना भाई को भी कुछ ऐड करना होगा, करना भाई आप ऐड कर सकते हैं।
जी साहिल।
मैं तो समझने के लिए बैठा हूं क्या था पूरा मामला, क्योंकि इस बारे में ज्यादा इल्म मुझे नहीं है। आज आप लोगों के जरिए से काफी इल्म मुझे भी मिलेगा।
बिल्कुल साहिल भाई।
बिल्कुल, बिल्कुल। अ, तो साहिल भाई, अ, जो अ, अ, गुरु गोबिंद सिंह के अ, बेटों का जो टॉपिक है, जोरावर सिंह और फतेह सिंह का, अ, उसमें जाने से पहले अ, हमें ये समझना बहुत जरूरी है अ, कि औरंगजेब कौन था, क्योंकि ये जो सारी घटनाएं हुई है वो औरंगजेब के राज्यकाल में हुई है। इसलिए अ, पहले औरंगजेब कौन था, अ, उसकी आइडियोलॉजी क्या थी, और जैसे अ, कुछ लोग अभी उसको सेक्युलर पेंट करने की कोशिश करते करते हैं आजकल, अ, वो सच में वैसा था क्या? अ, इसके लिए औरंगजेब को अच्छी तरह से जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो हमारा पहला सेक्शन थोड़ा बहुत औरंगजेब के बारे में होगा और फिर हम जाएंगे सिख हिस्ट्री के तरफ। तो पहले देखते हैं औरंगजेब कैसा था और उसकी रिलीजियस पॉलिसीज कैसी थी। तो मैं अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ।
डन। जी सत्यन भाई, आप है ना जब चीजें बताएंगे ना तो कोशिश करिएगा टाइमलाइन भी बताने, ताकि लोगों को वो एक मतलब back of the mind they can you know relate कि भाई ये कभी चल रही थी ये सारी चीजें।
हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल, वो सब डेट के साथ ही रहेगा।
ठीक है।
ओके।
मीनवाइल यार जब तक स्क्रीन आ जाती है सत्यन भाई की, वंस अगेन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि स्ट्रीम को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, खास करके आपके जितने भी आ, सिख दोस्त यार है, आ, पहचान में है, ऑफिस कलीग्स है, उनके साथ भी शेयर करें, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो हमारी सिख कम्युनिटी है वो भी हमारे साथ जुड़े, वो भी ऐसा कम नंबर्स में नहीं, पूरी की पूरी सिख कम्युनिटी जो है वो हमारे साथ जुड़े, इस एक्टिविज्म के साथ जुड़े, क्योंकि हर किसी का साथ हमें चाहिए होगा इस एक्टिविज्म को आगे लेके जाने के लिए और लोगों तक बातें पहुंचाने के लिए। तो आप लोगों के सपोर्ट के बिना नॉट पॉसिबल एट ऑल। सारे लोगों के साथ आप शेयर करिए।
आ, ये आ गई स्क्रीन प्रेजेंटेशन,
जी साहिल भाई, तो शुरुआत करें?
please please go ahead.
Okay. Abu अल जफर मुहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी, ये औरंगजेब का ऑफिशियल टाइटल है, जो कि उसके जो फरमान होते हैं उस पे उसका जो सील होता है उस पे और उसके जो उसके जो सिक्के यानी कि कॉइन्स होते हैं उसका उन पर भी औरंगजेब का नाम इसी तरीके से तरीके से आता है। तो औरंगजेब ने 22 जून 1658 से लेके 3 मार्च 1707 तक तकरीबन 48 इयर्स तक, मतलब 17,747 दिन तक राज किया। वो इस्लाम का एक स्टॉन्च फॉलोअर, मतलब कट्टर फॉलोअर था और उसकी जो हिस्ट्री और उसका जो राज्यकाल है वो रिलीजियस कन्वर्जन्स, मंदिरों का विनाश और नॉन मुस्लिम्स का प्रोसिक्यूशन यानी कि नॉन मुस्लिम्स पे, पे किए गए अत्याचारों से भरा पड़ा हुआ है। उसमें से कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं। उसने डिमोलिश किया काशी विश्वनाथ का टेंपल सितंबर 1669 में। इसका जिक्र आता है मासिर आलमगीरी, जो इसका ऑफिशियल कोर्ट हिस्ट्री है, उसमें पर्शियन पेज नंबर 88 पे इसका जिक्र आता है। उसके बाद he also demolished Bindu Madhav temple in Kashi. Kashi में जो बिंदु माधव टेंपल था वो uh, उसने डिमोलिश किया और उसकी जगह पे एक मस्जिद खड़ी कर दी, वो आज भी मौजूद है। उसका रेफरेंस है मुगल अखबार। ये अखबार क्या होता है मैं बताऊंगा। तो मुगल अखबार डेटेड 13 सितंबर 1682 के अंदर इसका जिक्र है। फिर केशव राय का फेमस टेंपल है, अभी जो कृष्ण जन्मभूमि का विवाद चल रहा है, जो मस्जिद है वहां पे पहले केशव राय का टेंपल हुआ करता था। तो औरंगजेब ने जनवरी 1670 में उसको डिमोलिश किया और उसकी जगह पे एक मस्जिद बना दी जो आज भी खड़ी है। इसका जिक्र आता है मासिर आलमगीरी, जो उसका ऑफिशियल हिस्ट्री है, उसमें पर्शियन पेज नंबर 95-96 में। फिर हाँ।
अच्छा सत्यम भाई, बीच में अगर मैं सवाल करूं तो प्रॉब्लम तो नहीं?
हाँ, हाँ, बिल्कुल। नहीं, नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं।
डिस्टर्बेंस आपको नहीं होगा? अच्छा, ये जो आप हवाले दे रहे हैं, ये इन्हीं के लोगों ने किताबें लिखी है ना, अभी आपने जो 2-3 नाम बताए?
जी। हाँ। हाँ, मासिर आलमगीरी जो है वो औरंगजेब का ऑफिशियल दरबारी हिस्ट्री है, कोर्ट हिस्ट्री।
अच्छा, मतलब कोई भी हवाला जो है वो मतलब एकदम पक्का टक्का हवाला है, ऐसा नहीं है कि किसी ने इल्जाम लगाया है।
पक्का, पक्का पक्का, नहीं नहीं। और उनके जो रोज का दरबार का कामकाज होता था उसमें लिखा हुआ है ये सब।
डन। तो जितने मोमिन हजरात है, अगर आप लोगों को थोड़ा भी शक हो कि जो चीज बताई जा रही है उसमें हेरा फेरी है, तो जो रेफरेंसेस बताए जा रहे हैं, आप लोग उसमें जाके चेक कर सकते हैं कि आपके जो प्यारे औरंगजेब साहब है, जिनको आप सेक्युलर कह लेते हो या औलिया वली अल्लाह कह लेते हो, तो उनकी क्या करतूतें थी वो आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं।
हाँ।
जी प्लीज गो अहेड सत्यन भाई।
अ, सिर्फ एक एक बात जोड़ू साहिल भाई?
Yes yes please go ahead. जब भी आपको करना भाई ऐड करना है सत्यन भाई की बात पे आप ऐड कर सकते हैं।
हाँ। हाँ, देखिए आज के डेट में अगर हम कोर्ट में जाते हैं, तो कोर्ट में जो जज कहता है, जो वादी कहता है, प्रतिवादी कहता है, उसकी हर बात लिखी जाती है, बराबर है? एक टाइपराइटर होता है और वो सारी चीजें लिखा करता है।
हाँ।
ये उस टाइम भी उसी तरह से उनके दरबार में जो भी चीज हो रही है, छोटी चीज और छोटी और बड़ी से बड़ी बात लिखी जाती थी और इस चीज को कहा जाता था दरबारनामा। और मासिर आलमगीर जो अ, सत्यन भाई कह रहे, ये मासिर आलमगीर औरंगजेब की ऑर्डर पर लिखी गई किताब थी।
ओ, ये दरबारनामा का आपने बहुत जबरदस्त तरीके से डिस्क्राइब किया है, जितने लोगों को नहीं मालूम था समझ में आ जाएगा।
औरंगजेब ने खुद ने ऑर्डर जी।
मतलब सारी चीजें डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम उनके पास था।
जी। जी, सत्यन भाई आप
जी।
बहुत जबरदस्त।
कंटिन्यू कीजिए।
जी, फिर महाराष्ट्र में जो पंढरपुर का फेमस विट्ठल मंदिर है, उसे भी औरंगजेब ने तोड़ा। वो तोड़ा था 1705 में और इसका जिक्र आता है मुगल अखबार डेटेड सेकंड जनवरी 1705। फिर उसने जो ग्रूसम किलिंग्स की, मतलब निर्मम तरह से हत्याएं की, उसमें शामिल है गुरु तेग बहादुर, गोकुल जाट, छत्रपति संभाजी महाराज जो शिवाजी महाराज के सुपुत्र थे, इन सारों की निर्मम तरीके से हत्या की, वो भी हम देखने वाले हैं डिटेल्स में। और फिर गो, गुरु गोविंद सिंह के जो दो बेटे थे, उनका एज था आठ और पांच, उसको उनका नाम था जोरावर सिंह और फतेह सिंह। उन्हें वजीर खान नाम का औरंगजेब का सरहिंद का गवर्नर था, उसने मार डाला था, वो भी हम देखने वाले हैं।
पांच और आठ साल कह रहे हैं आप?
हाँ, पांच और आठ साल के थे।
पांच और आठ साल के बच्चों को मारा।
जी।
ठीक है, आगे देखेंगे। सुनते जाओ मोमिन हजरात, सुनते जाओ। जो औरंगजेब को हजरत औरंगजेब या बहुत अच्छा समझते हैं, जरा सुनते जाओ।
अभी
जी।
जी, अभी हम देखेंगे कि औरंगजेब के हिस्ट्री के सोर्सेस कौन से हैं, मतलब औरंगजेब की हिस्ट्री हमें कौन से सोर्सेस से पता चलती है। ये सब पर्शियन यानी कि फारसी भाषा में है। पहला है आलमगीर नामा, जो औरंगजेब के पहले दस साल का जो वाकिया है या जो इतिहास है वो उसने खुद लिखने के लिए कहा था, उसे कहते हैं आलमगीर नामा और उसे लिखा है मिर्जा मोहम्मद काजिम ने। औरंगजेब ने दस साल का इतिहास मतलब लिखे जाने के बाद मोहम्मद काजिम को कहा कि अब इससे आगे का मत लिखना। इसका रीजन जो है वो मासिर आलमगिरी में दिया हुआ है। वो रीजन ऐसा है कि बादशाह को मतलब औरंगजेब को ऐसा लगा कि बाहरी दिखावा करने से अच्छा है कि अंदरूनी क्वालिटीज बढ़ाई जाए। अंदरूनी क्वालिटीज मतलब islam के मुताबिक जो अच्छी होती है, मतलब काफिरों का कत्ल करना या फिर जिजिया लगा देना, ये अच्छी क्वालिटीज है उसके मुताबिक। तो उस उन अंदरूनी क्वालिटीज को बढ़ाया जाए और बाहरी दिखावा जो है, मैं बादशाह हूँ या मैंने ऐसे किया, वो बताने के बजाय अपने अंदरूनी क्वालिटीज बढ़ाई जाए। इसके लिए उसने मोहम्मद काजिम को 10 साल का इतिहास लिखने के बाद अपना इतिहास आगे लिखने के लिए मना किया। तो ये जो पहले 10 साल का इतिहास है उसे कहते हैं आलमगीर नामा। ये पर्शियन में है। ये अभी यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको जो पेज दिख रहा है वो आलमगीर नामा का फर्स्ट पेज है। तो ये आलमगीर नामा जो है उसका ट्रांसलेशन अभी हुआ नहीं है किसी भी इंग्लिश इसमें या हिंदी इसमें, ये अभी पर्शियन में ही है। औरंगजेब के मृत्यु के बाद तुरंत उनका जो वजीर था इनायतुल्लाह खान, उसने साकी मुस्तैद खान को एक आज्ञा दी कि अभी औरंगजेब का देहांत हो गया है और उसने अपने पहले दस साल के बाद मना किया था इतिहास लिखने के लिए, लेकिन अब तुम जो कोर्ट में डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है तुमको उसको रेफर करके और आलमगीर नामा रेफर करके जो पूरा आलमगीर का राज्यकाल का इतिहास है वो लिखो। तो वो पूरा जो राज्यकाल का इतिहास है जो औरंगजेब के मौत के बाद तुरंत लिखा गया उसे कहते रहे उसे कहते हैं मासिर आलमगीरी। मासिर आलमगीरी, मासिर मतलब memorable events, memorable events of Alamgir या memorable events of Aurangzeb, that is called Masir Alamgiri.
ठीक है।
उसके बाद uh, उसके सर्विस में जो लोग थे उन्होंने भी औरंगजेब का इतिहास लिखा है। उसमें आता है फुतुहात आलमगिरी, मतलब विक्टरीज ऑफ औरंगजेब। ये लिखा था ईश्वरदास नागर ने। ईश्वरदास नागर औरंगजेब के सर्विस में था, उसी के काल में था, उसने औरंगजेब के राज्यकाल को करीब से देखा है, तो उसका किताब है फुतुहात आलमगिरी। फिर उसी के तरह एक औरंगजेब का नौकर था, उसका नाम था भीमसेन सक्सेना, उसके किताब का नाम है तारीख दिलकुशा। फिर उसी के तरह औरंगजेब का और एक नौकर था, उसका नाम था खाफी खान। तो उसने औरंगजेब के पहले का, औरंगजेब के राज्यकाल का और औरंगजेब के बाद के राज्यकाल का भी इतिहास लिखा है। उसका उसके किताब का नाम है मुंतखब उल लुबाब। अभी ये जो मासिर आलमगिरी, फुतुहात आलमगिरी, तारीख दिलकुशा, मुंतखब उल लुबाब, इन किताबों का हिंदी और इंग्लिश में ट्रांसलेशन हो चुका है। मासिर आलमगीरी का ट्रांसलेशन जदुनाथ सरकार ने इंग्लिश में किया है और हिंदी में उसका ट्रांसलेशन का नाम है औरंगजेब नामा। और मुंतखब उल लुबाब का English translation part partly available है, कुछ पार्ट का अवेलेबल है। वो किया है एलियट और डॉसन ने और और एक मोहतरमा है जिनका नाम है अनिश जहां सैयद, उन्होंने भी औरंगजेब बिन मुंतखब उल लुबाब नाम से इसके कुछ पार्ट का अनुवाद किया है अंग्रेजी में। फिर फुतुहात आलमगीरी और तारीख तारीख दिलकुशा, इन दोनों किताबों का भी अंग्रेजी में पूरा अनुवाद हो चुका है। फिर उसके बाद आता है अहकाम आलमगीरी, मतलब औरंगजेब के हुक्म। ये एक किताब है, इस नाम के दो किताब है, एक का ऑथर है इनायतुल्लाह खान जो औरंगजेब का वजीर था, और एक है हमीदुद्दीन खान जो भी औरंगजेब के सर्विस में था। तो ये दोनों शख्सों के किताब का नाम है अहकाम आलमगीरी। उसमें औरंगजेब के जो हुक्म है या जो उसने अपने कार्यकाल में किया उसके डिटेल्स है। इसका भी अंग्रेजी अनुवाद हो चुका है, जदुनाथ सरकार ने ही किया है। उस किताब का नाम है अनेक्डोट्स ऑफ औरंगजेब। फिर औरंगजेब के जो लेटर्स है उसका कलेक्शन कलेक्शन है कुछ, उसमें है आदाब आलमगिरी, रुकात आलमगिरी और कलिमाती तैयबात। ये सब पर्शियन में लिखे हुए लेटर्स है। आदाब आलमगिरी का इंग्लिश ट्रांसलेशन अवेलेबल है, एक ऑस्ट्रेलियन शख्स ने किया है। रुकात आलमगिरी का भी ये अवेलेबल है ट्रांसलेशन इंग्लिश, उसको बिलीमोहिया नाम के शख्स ने किया है। और फिर जब जो मैंने शुरुआत में बताया कि अखबारात जो है, अखबारात मतलब हर दिन दरबार में जो कामकाज होता था उसको लिखा जाता था, और दरबार में जो मनसबदार होते थे या सरदार होते थे उनके मुंशी रहते थे दरबार में, तो उनको दरबार की न्यूज मतलब लगती थी कि आज दरबार में क्या हुआ, बादशाह ने क्या बोला, क्या हुक्म दिए। तो वो अपने मुंशियों को मुगल कोर्ट में रखते थे और वो मुंशी दरबार का जो सारा प्रोसीडिंग्स है वो लिख के अपने सरदार को या अपने मनसबदार को भेजते थे। तो वो अखबार जो है औरंगजेब के कोर्ट के, वो मौजूद है। तो वो अखबार कैसे होते हैं, उसका डिटेल्स क्या है, ये हम अगले स्लाइड में देखेंगे।
अच्छा, उससे पहले सत्यन भाई, जहां तक मुझे याद आ रहा है, अ, अगर कुछ इसका कॉन्टेक्स्ट अलग होगा तो I am really sorry for that, लेकिन अ, बीच में शायद एक वीडियो आई थी अ, इंस्टा के रील पे मुझे, महाराष्ट्र की एक बहुत बड़ी पार्टी है, उसके जो अ, प्रमुख नेता है, मान लीजिए, मैं नाम लेना नहीं चाहता हूं, उन्होंने अ, शायद औरंगजेब को अपना भाई बताया था।
हम्म। जी। हाँ, हाँ।
तो मैं चाहूंगा कि अगर ये स्ट्रीम जो है वो उन तक भी पहुंचाई जाए और वो भी सारे हवाले देखे और उसके बाद खुद फैसला करे कि औरंगजेब को अपना भाई मानना है या अपना दुश्मन मानना है।
तो मैं चाहूंगा, अनजाने में उन्होंने कहा या किस हिसाब से कहा मुझे नहीं पता, अगर उन्होंने वाकई में उनको अपना भाई कहा है तो ये स्ट्रीम देख ले, सारे हवाले देख ले और उसके बाद फैसला करे और पब्लिक में आके फिर बताए कि भाई मैंने जो कहा था वो मुझसे गलती हुई थी, मैं उसको अपना भाई नहीं समझ सकता हूं ऐसे इंसान को।